Hello, welcome to StudyGram channel. आज हम हिंदी साहित्य से अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहला प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक लोगों द्वारा कौन सी भाषा बोली जाती है? तो हिंदी बोली जाती है, जो कि देवनागरी लिपि के अंतर्गत है। दूसरा प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार हिंदी भारत की राजभाषा है? तो किस अनुच्छेद के अनुसार? तो अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस एक के अंतर्गत हिंदी जो है भारत की राजभाषा है। अगला प्रश्न है कि हिंदी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो जो हिंदी दिवस वह चौदह सितंबर को मनाया जाता है। अगर प्रश्न पूछता है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो वो दस जनवरी को मनाया जाता है। केवल हिंदी दिवस पूछता है तो चौदह सितंबर को। अगला प्रश्न है कि मैथिली किस राज्य की भाषा है? तो बिहार राज्य की भाषा है। अगला प्रश्न है कि भारत के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? तो मैथिली शरण गुप्त को प्रथम भारत का राष्ट्रकवि कहा जाता है। अब ये राष्ट्रकवि सबसे पहले इनको कौन बोला था? तो महात्मा गांधी ने ये उपाधि मैथिली शरण गुप्त को दी थी। अगला प्रश्न है कि आधुनिक युग की मीरा किसे कहा जाता है? तो महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा कहा जाता है। और ये महादेवी वर्मा कौन है? तो जो छायावाद की प्रमुख कवित्रियों में से एक है। अगला प्रश्न है कि हिंदी विषय पर प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले कौन थे? हिंदी विषय पर प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले थे सुमित्रानंद पंत, जो कब मिला था इनको? उन्नीस सौ अड़सठ यानी नाइनटीन सिक्सटी एट में इन्हें हिंदी विषय में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अगर प्रश्न ये पूछता है कि प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार सबसे पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला था, तो जी शंकर कुरूप को मिला था। और ये कब मिला था उनको? तो उन्नीस सौ पैंसठ में मिला था। लेकिन यहाँ पे प्रश्न है कि हिंदी विषय में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला है? तो सुमित्रानंद पंत को मिला है। कब मिला है? तो उन्नीस सौ अड़सठ यानी नाइनटीन सिक्सटी एट को मिला है। अगला प्रश्न है कि कलम का सिपाही किसे कहा जाता है? तो मुंशी प्रेमचंद को कलम का सिपाही कहा जाता है। और इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो लमही में हुआ था, जो कि वाराणसी में स्थित है। अगला प्रश्न है कि साहित्यकार अज्ञेय का पूरा नाम क्या है? अज्ञेय जी का नाम भी पूरा पूछता है कि इनका पूरा नाम क्या है, तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है। अगला प्रश्न है कि हिंदी का प्रथम आ, समाचार पत्र कौन सा? समाचार कट गया तो हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है? तो वो है उदंत मार्तंड। और इसका जो प्रकाशन हुआ था वह तीस मई अठारह सौ छब्बीस में हुआ था और कोलकाता में। और इसके जो संपादक है वो है पंडित जुगल किशोर शुक्ल हैं। इसलिए तीस मई को क्या कहते हैं? पत्रकारिता दिवस भी मनाया जाता है तीस मई को। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि अगला प्रश्न है कि भारत में संस्कृत माँ हिंदू बहुरानी अंग्रेजी नौकरानी ये किस महापुरुष के अनमोल वचन है? तो डॉक्टर कामिल बुल्के ने यह विचार दिया था कि जो भारत में क्या है संस्कृत माँ हिंदू बहुरानी है अंग्रेजी नौकरानी, डॉक्टर फादर कामिल बुल्के ने इनका यह मत या विचार दिया गया था। अगला प्रश्न है कि भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो कालिदास को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के किस जिले में प्रथम हिंदी साक्षर जिला घोषित किया गया है? तो नरसिंहपुर को हिंदी जिला सबसे पहले घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है कि रामधारी सिंह दिनकर को किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है?
तो उर्वशी के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिला है। अगला प्रश्न है कि देश का पहला राष्ट्रीय हिंदी संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो आगरा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है हिंदी संग्रहालय सबसे पहले देश का? तो आगरा में स्थित है। चलो तो आज हमने इतने ही प्रश्न रखे, तो और भी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।